हरियाणा में महेंद्रगढ़ में बीती रात नेशनल हाईवे एक डी पर हुए हादसे में तीन व्यक्तियों की मौत हो गई। सुबह पौने तीन बजे यहां गांव सुरजनवास के नजदीक पर एक स्कॉर्पियो आगे जा रहे एक ट्रक से पीछे से टकरा गई। हादसे में एक व्यक्ति घायल है, जिस गंभीर हालत में रोहतक पीजीआई रेफर किया गया है। पुलिस ने शवों को नागरिक अस्पताल पहुंचाया दिया है। मृतकों के परिजनों के आने के बाद पोस्टमार्टम और आगे की कार्रवाई होगी। मिली जानकारी के अनुसार रविवार अल सुबह रात दो बजकर पैंतालीस मिनट बजे पर नेशनल हाईवे एक सौ बावन डी पर सुप्रीम लॉजिस्टिक्स कंपनी का एक ट्रक अंबाला की ओर जा रहा था। इसे अजमेर के थाना विनायक क्षेत्र निवासी सुखदेव चला रहा था। ट्रक हाईवे पर गांव सुरजनवास के नजदीक पहुंचा तो पीछे से एक स्कार्पियो कार ट्रक में घुस गई। दुर्घटना में स्कॉर्पियो का आगे कार हिस्सा पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया। इसमें चार व्यक्ति सवार थे। चारों को लोगों की मदद से स्कॉर्पियो से बाहर निकाला गया। एम्बुलेंस बुलाकर नागरिक अस्पताल महेंद्रगढ़ में लाया गया। यहां पर प्राथमिक इलाज के बाद डॉक्टरों ने सनी उर्फ तजेंद्र सिंह निवासी गुरु नानकपुरा जालंधर को हायर सेंटर रेफर कर दिया। इसके तीन अन्य साथियों को डॉक्टरों ने मृत घोषित कर दिया। मृतकों में एक की पहचान नायाब सलमानी गुरु नानकपुरा जालंधर के तौर पर हुई है। दो अन्य की अभी पहचान नहीं हो सकी है। तीनों मृतकों के शव नागरिक अस्पताल महेंद्रगढ़ में रखवाए गए हैं। परिवार के लोगों को हादसे की।